STP treatment plant को लेकर के जिस तरीके से दीनापूर में सारी कवायदें की जा रही थी उसी के मद्दे नजर आज दीनापूर STP के लिए जहां से सीवेज का सारा पानी भेजा जाता है जो pumping ground बताया भी जा रहा है वहाँ पे दो मद्दूर काम कर रहे थे और दोनों मद्दूर उसमें गिर गए लोगों का कहना है कि दोनों मद्दूर अभी उसमें फसे हुए हैं वहीं अभी कोई भी आला अधिकारी बताने में सक्षम नहीं है कि वो जीवित हैं या मर चुके हैं यही कवायद लगभग डेड़ घंटे से कंटीन्यू चल रही है ताकि दोनों मद्दूरों को उस सीविज जो प्लांट है उसमें से निकाला जा सके और उनकी यथा इस्थिती को व्यक्त किया जायए उसके पुलिस ने जेई और ठिकेदार को गिरफ्त में लेकर के थाने पे बैठा रखा है हाला कि दोनों मद्दूरों की इस्थिती अभी इस पश्ट नहीं हो पा रही है कि वो मद्दूर बचे हैं या उनकी मृत्यू हो गई है अमिद दत्ता इटीवी वाराण सी